शूसेना सांसा संजराउथ और बीजेपी एक बार फिर आमने सामने हैं महराश्च में केंद्री जाच एज़न्सियों की कारवाई के बाद से लगातार राउथ केंद्र सारकार पर हमला बोलते रहे हैं संजराउत अपने बयानों के लिए हमेशा सुर्खियों में बने रहते हैं कभी अपनी सरकार की पीट थप थपाने लगते हैं तो कभी अपनी पार्टी शुसिना की जमकर तारीप करते हैं शुसिना और मुक्यमंत्री उधो ठाकरी का पक्ष भी अकसर संजराउत ही रखते हैं संजराउत इंदनों बीजेपी और मोधी सरकार पर जमकर हमला बोलने में लगे वे थे पाच राज्यों में वेविधान सबाचुनाओ से पहले राउत ने दावा किया था कि बीजेपी की करारी हार होनी जा रही है लेकिन हुआ उसका उल्टा बीजेपी ने चार राज्यों में अपनी सरकार बना कर दिखा दिया कि भगवा दल की लहर अब भी कायम है इसके अलावा भी राउत बीजेपी पर निशाना सादने में लगे हुए थी लेकिन राउत ने अब जो कहा है वो हैरान करने वाला है इस बार उन्होंने एक ऐसी तस्वीर शेयर कर दी है जो चर्चा में बना हुआ है दरसल संजराउत ने ट्वीटर पर अपनी एक ब्लैक और पॉइट तस्वीर शेयर करते हुए लिखा कि कभी कभी मौन सबसे अच्छा उत्तर होता है संजराउत के इस ट्वीट पर लोग भी अपनी अपनी प्रत्क्रियाय दे रहे हैं रिजवार नाम के एक यूजर ने लिखाए कि बेकूप और जाहिलों के मुकाबले मौन सबसे अच्छा उत्तर होता है एक यूजर ने लिखाए कि राउत की बोलती एरी ने बंद कर दी है पैजल नाम के यूजर ने लिखाए कि मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है मुझे लगता है कि इनका अकाउंट ही हैक हो गया है संदेव शुकला ने लिखाए कि अगर आप ऐसे ही मौन रहे तो शुसेना बच जाएगी कृष्ट नाम के एक यूजर ने लिखाए कि अगला मनमोहन सिंग शुसेना से ही होगा आनंद नाम के एक यूजर ने लिखाए कि सही बात है जादा बोलने पर E.D. वाले जेल भीज़ दे रहे है इसके अलावा भी कई यूजर ने ट्वीटर पर संजेराओद को ट्रूल किया है गौर तलब है कि संजेराओद हाल के दिनों में बीजेपी पर हमलावर रहे है पाच राज्यो के विधान सवाचुनाओ के दोरान भी वो लगातार बीजेपी के खिलाप खुल कर बोलते रहे वही नवाब मले की गिरबतारी और केंदरी चाच एजन्सियों दोरा घाडी की निताव पर हुई कारवाई पर राउद बीजेपी के खिलाप खुल कर हमलावर थी लेकिन अचानक उनके इस तरह की ट्वीट से कई सवाल खड़े हो रहे है और भी वीडियो देखने के लिए चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं